नमस्कार दोस्तों, Practice Wallah यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग railway group d 22 September 2022 second shift का ऑल सवाल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। बिल्कुल दोस्तों आप सही सुने, 22 सितंबर 2022 सेकेंड शिफ्ट का ऑल सवाल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। दोस्तों आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी नदी अरब सागर में मिलती है। चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सी नदी अरब सागर में मिलती है। तो नर्मदा नदी जो है आपको अरब सागर में मिलती है। कौन सी नदी दोस्तों? तो नर्मदा नदी जो है आपको अरब सागर में मिलती है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वर्षा के बाद वायुमंडल में जल की निलंबित बूंदों से इंद्रधनुष बनता है। इंद्रधनुष बनने के लिए आवश्यक परिघटनाओं में इनमें से कौन सी परिघटनाएं शामिल हैं? तो आपको अपवर्तन, प्रकीर्णन और वर्ण विक्षेपण का संयोजन, ये तीनों परिघटनाएं जो हैं आपका शामिल हैं। तो ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी नदी पूरब से पश्चिम की ओर बहती है? तो आपको नर्मदा नदी जो है आपको पूरब से पश्चिम की ओर बहती है। कौन सी नदी दोस्तों? तो नर्मदा नदी। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हेनरी मोजले के अनुसार किसी तत्व का इनमें से कौन सा गुण उनके परमाणु द्रव्यमान से अधिक मौलिक गुण है? तो परमाणु क्रमांक है। कौन है दोस्तों? तो आपको परमाणु क्रमांक है। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आधुनिक आवर्त सारणी में धात्विक गुणों की प्रवृत्ति के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही है? जो कथन सही है उसको चुनकर बताना है। तो कथन चार कह रहा है कि धात्विक गुण आवर्त में घटता है और समूह में नीचे की ओर जाने पर बढ़ता है। बिल्कुल कथन चार जो है आपका सही है। तो ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा त्यौहार प्रति वर्ष जनवरी में नहीं मनाया जाता है? तो ओणम त्यौहार जो है प्रति वर्ष जनवरी में नहीं मनाया जाता है। भोगाली बिहू और पोंगल और लोहड़ी ये तीनों त्यौहार जो हैं प्रति वर्ष जनवरी महीने में मनाया जाता है, जबकि ओणम त्यौहार जो है प्रति वर्ष जनवरी में नहीं मनाया जाता है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको एचआईवी से संक्रमित होने से बचना क्यों महत्वपूर्ण है? एचआईवी से संक्रमित होने से बचना क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि एचआईवी का कोई उपचार नहीं है। क्यों महत्वपूर्ण है दोस्तों? क्योंकि एचआईवी का कोई उपचार नहीं है। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गोलीय दर्पण के लिए वक्रता त्रिज्या आर और फोकस दूरी एफ के मध्य सही संबंध क्या है? तो आर बाटा टू बराबर एफ होगा। सही संबंध क्या है दोस्तों? तो एफ बराबर आर बाटा टू। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से किस प्रकार की कोशिकाएं पादपों में संवहनी ऊतक का भाग नहीं होती हैं? तो कोलेनकाइमा प्रकार की ऊतक। किस प्रकार की दोस्तों? तो कोलेनकाइमा प्रकार की कोशिकाएं पादपों में संवहनी ऊतक का भाग नहीं होती हैं। तो ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ भारत के किस शहर में स्थित हैं? तो आपको भारत के नई दिल्ली शहर में स्थित हैं। किस शहर में स्थित है दोस्तों? तो नई दिल्ली शहर में। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि चंदोली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि चंदोली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। तो आपको महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो आपको महाराष्ट्र राज्य में। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम शहरी स्थानीय निकायों से संबंधित है? तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन जो है आपको शहरी स्थानीय निकायों से संबंधित है। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किस रोग में शरीर उन अनेक छोटे मोटे संक्रमणों से भी नहीं लड़ पाता है?
जिनका हम प्रतिदिन सामना करते हैं? तो एच आई वी एड्स रोग में। किस रोग में नहीं कर पाते हैं दोस्तों? तो एच आई वी एड्स रोग में। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किस रोग में शरीर उन अनेक छोटे मोटे संक्रमणों से भी नहीं लड़ पाता है जिनका हम प्रतिदिन सामना करते हैं? तो एच आई वी एड्स रोग में नहीं कर पाते हैं। किस में नहीं कर पाते हैं? तो एच आई वी एड्स रोग में। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एल्किन श्रेणी के दूसरे सदस्य का आणविक सूत्र क्या है? तो एल्किन श्रेणी के दूसरे सदस्य का आणविक सूत्र जो है सी थ्री एच सिक्स है। क्या सूत्र है? तो सी थ्री एच सिक्स है। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में मूल अधिकारों के बारे में प्रावधान है? तो अनुच्छेद 12 से 35 में है। किसमें है दोस्तों? तो अनुच्छेद 12 से 35 में। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वायु की उपस्थिति में मैग्नीशियम को जलाने पर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है, इनमें शामिल अभिक्रिया के प्रकार का चयन कीजिए। तो इनमें शामिल अभिक्रिया जो है ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। कौन अभिक्रिया शामिल है दोस्तों? तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया शामिल है। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के तहत राष्ट्रपति को प्रत्येक पाँचवें वर्ष की समाप्ति पर या ऐसे पूर्वोत्तर समय पर जिसे राष्ट्रपति आवश्यक समझे वित्त आयोग का गठन करने का अधिकार है। तो अनुच्छेद 280 के तहत अधिकार है। किसके तहत अधिकार है दोस्तों? तो अनुच्छेद 280 के तहत। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि किसी दिए गए धातु के तार की विद्युत प्रतिरोधकता को प्रभावित करती है? तो तार की पदार्थ की प्रकृति करती है। कौन करती है दोस्तों? तो तार की पदार्थ की प्रकृति। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जब कोई किरण उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित होती है तो अपवर्तित किरण डैश से होकर गुजरेगी। तो अपवर्तित किरण जो है आपको मुख्य फोकस से होकर गुजरेगी। किससे होकर गुजरेगी दोस्तों? तो अपवर्तित किरण जो है आपको मुख्य फोकस से होकर गुजरेगी। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ब्लीचिंग पाउडर को इनमें से किस प्रकार निरूपित किया जाता है? तो ब्लीचिंग पाउडर को C A O C L two द्वारा निरूपित किया जाता है। किस प्रकार निरूपित किया जाता है? तो C A O C L two द्वारा। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वैदिक ग्रंथों के अनुसार संग्रहित्री का क्या कार्य था? वैदिक ग्रंथों के अनुसार संग्रहित्री का क्या कार्य था? तो कोषाध्यक्ष या खजांची कार्य था। क्या कार्य था दोस्तों? तो कोषाध्यक्ष या खजांची कार्य था। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आहार में मौजूद वसा छोटी आंत में बड़ी गोलिकाएं क्यों बनाती हैं? क्योंकि वसा आमाशय में उत्पन्न जलयुक्त कर्दम के साथ अच्छी तरह मिश्रित नहीं हो पाते हैं, इसलिए बनाते हैं। ऑप्शन दो जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मुख्य अक्ष पर स्थित वह बिंदु जो गोलीय दर्पण के वक्र पृष्ठ के समान दूरी पर होता है वह डैश कहलाता है। तो वह आपको मुख्य फोकस कहलाता है। वह क्या कहलाता है दोस्तों? तो वह मुख्य फोकस कहलाता है। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्वतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट संसद में कब पेश किया गया था? तो आपको 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पेश किया गया था। कब पेश किया गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस वर्ष में भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन की घोषणा की थी? तो वर्ष 1905 में की थी। कब की थी दोस्तों? तो 1905 में। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि खतरनाक अपशिष्ट के निपटान की सर्वोत्तम विधि क्या है? खतरनाक अपशिष्ट के निपटान की सर्वोत्तम विधि क्या है? तो भस्मीकरण या जलाना है। क्या है दोस्तों? तो भस्मीकरण या जलाना। ऑप्शन एक जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किन प्राणियों में पूरे शरीर में रक्त प्रवाह के प्रत्येक चक्र के दौरान रक्त केवल एक बार हृदय से होकर गुजरता है? तो मत्स्य प्राणियों में गुजरता है। किसमें दोस्तों? तो मत्स्य प्राणियों में। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्राकृतिक संसाधनों के तहत उपयोग की दिशा में बढ़ने के लिए सरकार निम्न में से कौन सा कदम उठा सकती है? तो मेट्रो और बस सेवाओं का निर्माण करना, यही कदम उठा सकती हैं। कौन सी कदम उठा सकती हैं दोस्तों? तो मेट्रो और बस सेवाओं का निर्माण करना। ऑप्शन तीन जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जल के अणुओं की एक वर्णतः परागम्य झिल्ली के आर पार गति का वर्णन करता है? तो परासरण करता है। कौन करता है दोस्तों? तो परासरण। ऑप्शन चार जो है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, इस शिफ्ट में इतना ही सवाल था। मैं उम्मीद करता हूं कि सारे सवाल आपको याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारे सवाल याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा। ओके, मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों एंड बाय।